StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
एंथ्रोपोलॉजी में आपने थ्योरीज तो काफ़ी सारी सुनी होंगी, पर क्या एंथ्रोपोलॉजी के कभी जादू को आपने देखा है? नमस्कार, मैं उत्कर्ष सिंह। एंथ्रोपोलॉजी की सीरीज में जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं अलग अलग types of anthropological school of thoughts, theories, जहां पे हमने इवोल्यूशन के स्कूल को दो भाग में डिवाइड किया, क्लासिकल इवोल्यूशनिज्म और नियो इवोल्यूशनिज्म। उसके अंदर में हमने क्लासिकल के अंदर में कई सारी थ्योरीज देखी इससे पहले के लेक्चर्स में, जहां पे हमने कवर किया ईबी टाइलर को, उनके स्टूडेंट्स आर आर मैरेट को, और फिर उसके बाद मेन और मैकलेनन को। लेकिन आज के लेक्चर में हम एक अलग से एंथ्रोपोलॉजिस्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिन्हें आप कह सकते हो एक तरीके से एंथ्रो का जादूगर। लेकिन वहां पहुंचने से पहले एक बार आपको मैं वापस रिमाइंड कराऊं कि ये दो स्पेसेस हैं, जितनी भी पीपीटीज हम यहाँ पे यूज करेंगे इस लेक्चर में, आर्कियोलॉजी का जब कवरेज करेंगे तो कई सारे मॉड्यूल्स होंगे, या फिर प्राइमेटोलॉजी में जो हमने कई सारे चार्ट्स और ये सारी चीज़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं, नोट्स होंगे, स्टडी मटीरियल होगा, कई चीज़ें हम वहाँ पे क्विज करेंगे और आप भी एक तरीके से वहाँ पे फीडबैक दे सकते हो और अपने व्यूज शेयर कर सकते हो। कोई क्वेरी हो तो उस चीज़ को भी आप वहाँ पे पुट ऑन कर सकते हो। इन सारी चीज़ों के लिए हमने दो स्पेस यहाँ पे नए खोले हुए हैं, द सेपियंस वर्ल्ड करके, वो both the pages are on platform like Telegram and Instagram, और uh, यहाँ पे नाम इसका सेम है, आप इसको सर्च कर सकते हो और ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधे हम पहुंचते हैं मुद्दे की बात पे, जो कि है यहाँ पे एंथ्रो का जादूगर यानी कि जेम्स जॉर्ज फ्रेजर, है ना। ये भी जो एज एन एंथ्रोपोलॉजिस्ट इनकी आप बात करते हो, आपके UPSC सिलेबस में तीन जो क्लासिकल इवोल्यूशन स्कूल के अंदर में नाम दिए हैं, जिसमें से एक आपके टाइलर साहब हैं जिनको हमने सबसे पहले कवर कर लिया, उसके बाद आपके फ्रेजर और मॉर्गन साहब हैं, यहाँ पे हम फ्रेजर की बात करने जा रहे हैं। अब इनको हम जादूगर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी क्यों कह रहे हैं ना, जादूगर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी कहने के पीछे एक वजह है कि इनका मैजिक के ऊपर एक बहुत ही ज्यादा पायनियरिंग काम है। आप देखोगे टाइलर की बात करते हो, उन्होंने एक तरीके से रिलीजन का पूरा इवोल्यूशन बताया, किस तरीके से सोल के थ्रू रिलीजन का जो पूरा का पूरा उद्विकास या इवोल्यूशन की जर्नी है उसको उन्होंने ट्रेस करके बताया। एनिमिज्म रखा, पॉलीथिज्म रखा, और पॉलीथिज्म के बाद आपको पता है मोनोथिज्म आता है। ठीक है, टाइलर की अप्रोच में आर आर मैरेट ने उसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया, अपने ही गुरु की बात को थोड़ा सा काटा और इधर उधर से उसको जोड़ के मलेनेशिया की ट्राइब के ऊपर उन्होंने वर्क किया और वहां पे दे दिया क्या नया टर्म, नया कॉन्सेप्ट, जिसको आपने कहा था एनिमेटिसिज्म, है ना। Animaticism although R R Marett के बारे में एक्सप्लिसिटली नहीं पूछा गया है आपसे in the syllabus of anthropology UPSC optional, पर आर आर मैरेट को एक तरीके से एड्रेस करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि रिलीजन के अंदर में आप जब पढ़ते हो सेम चीज गो जो है ये आपकी मेन और मैकलेन के बारे में भी है, उनका भी नाम मेंशन नहीं ऑल्दो सिलेबस में, पर हम जब मैरिज के अंदर में बात करते हैं, फैमिली, किनशिप, कई सारी चीजों को पढ़ रहे होंगे तो इनकी बात वहां पे आती है। तो आप उस समय डायरेक्टली अगर पढ़ते हो मैरिज के अंदर में जाके मैकलेनन को मैं कोट करता हूँ तो आपको ये कहाँ से बंदा आ गया, इसके बारे में हमने सुना ही नहीं था। इसीलिए हम सोच रहे हैं कि यूट्यूब की जो सीरीज है वहां पे हमने दो एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो आपके मेन मैकलेनन और उनके साथ साथ मैरेट जो हैं, इनको आप पढ़ लो, पहले से समझ लो, इनकी थ्योरीज, इनकी बात कर लो, और बहुत छोटे छोटे इनके ऊपर लेक्चर्स आप देखोगे कंपेयर टू ईबी टाइलर जिनका एक घंटे के आसपास लेक्चर खिंचा था, उनके कंपैरिजन में इनका शॉर्टर में शॉर्टर टाइम फ्रेम में निकल गया हुआ था। और मैरिज किनशिप वगैरह के ऊपर उन्होंने इंपॉर्टेंट बात कही है, ठीक है। मेन एक तरीके से फैमिली की पूरी हिस्ट्री को ट्रेस करते हैं। और मैकलिनन का इंपॉर्टेंट आप देखते हो कंट्रीब्यूशन किसमें है, मैरिज के एवोल्यूशनरी स्कीम के अंदर में। तो यहाँ पे मैरिट की भी हम बात कर रहे थे, तो मैरिट ने भी एनिमेटिज्म दिया। ये इंपॉर्टेंट कहाँ से हो जाता है, बात की बात छोड़ दो आप, जो इंस्टीट्यूशन पढ़ते हो, जो मैं कह रहा हूँ कि मैरिज फैमिली किनशिप में जरूरत पड़ी, उसको अगर आप साइड में भी रख देते हो तो आपको ये जरूरत पड़ती है टाइलर के एक तरीके से क्रिटिक में। टाइलर की थ्योरी को जब आप कंक्लूड कर रहे होगे तो उसको या तो क्रिटिसिज्म में डाल सकते हो आप, नहीं तो मोर सूटेबली एक कंक्लूजन का पॉइंट बनाओगे और उसमें आप बताओगे कि इनके खुद के स्टूडेंट थे, उन्होंने कहा कि एनिमिज्म वाली स्टेट से पहले भी एक तरीके से एनिमेटिज्म की स्टेज जो है वो उसको बताते हैं कि ये पहली स्टेज थी, इन कॉन्ट्रास्ट टू हिज एक तरीके से टीचर जो उन्होंने बात कही हुई थी टाइलर ने कि नहीं भैया एनिमिज्म है, सोल में बिलीव सबसे पहला स्टेज है, उसको काट के इन्होंने ये बात कही हुई थी। तो ये इसलिए जरूरी हो जाता है, है ना। तो सबने अलग अलग चीज़ों पर बात की हुई है। किसी ने कल्चर का इवोल्यूशन बताया है, सोसाइटीज का टाइलर बता रहे हैं, सेवेजरी से लेकर के बार्बरिज्म एंड फाइनली सिविलाइजेशन। इन लोग ने फैमिली और मैरिज के ऊपर बात की हुई है। इनका जो वर्क है, ऑल्दो एक कल्चर सोसाइटी का इवोल्यूशन बता रहे हैं, लेकिन उसमें मैजिक एक प्रोमिनेंस के साथ आता है, इसीलिए हम इनको जादूगर ऑफ एंथ्रोपोलॉजिस्ट कह रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ये अपने एंथ्रोपोलॉजी की बुक में कुछ जादू करते थे जिससे थ्योरीज बहुत आसानी से अपने आप मैजिकली बन जाती थी। और साइड में देख रहे हो आप, इनकी एक रिमार्केबल एक तरीके से कहो फेशियल फीचर आपको ध्यान में रहे, frazer कौन थे आपके दिमाग में बैठ जाए एक माइंड मैप की तरह। तो लेट फेज में आप देखते हो the first super star of India जिनको कहा जाता है, आपने नाम शायद सुना हो, अक्षय कुमार के एक तरीके से फादर इन लॉ लगते हैं, तो उनसे इनकी शक्ल आपको काफ़ी मैच करते हुए दिखेगी, खासकर उनके लेट फेज में। आप देखते हो राजेश खन्ना जी के साथ हमने यहाँ पे क्रॉस किया हुआ है कि कंफ्यूज मत हो आप, पता चले आपको दिमाग में ये बैठ जाए कि ऐसी उनकी इमेज थी, यहाँ पे हमने टिक किया हुआ है। तो frazer की जो आप एक तरीके से कहते हो फेशियल फीचर जो है बहुत ज़्यादा <clears throat> इन द लास्ट ईयर 2010 से 12 के समय जैसे राजेश खन्ना दिखते थे बिफोर हिज डेथ, वैसे ही इनके साथ आप रिजेम्बलेंस देख सकते हो। तो इनकी बात करने वाले हम आज की इस थ्योरी में, इस लेक्चर में, जो यहाँ पे कल्चरल इवोल्यूशन की frazer ने बात कही है, specially in the context of magic, evolution of magic and magic as the first stage in the society. <clears throat> तो टाइम ना वेस्ट करते हुए सबसे पहले आप देखते हो कि इनका जन्म, हम हमेशा बताते हैं बायोग्राफिकल कॉन्टेक्स्ट से शुरू करते हैं, although it's not very necessary, ठीक है। अगर आपसे थ्योरी के बारे में सीधे पूछ लेता है तो इतना जरूरी नहीं है कि आप बर्थ का बर्थ डेट क्या है इंसान की वो बताओ, ये बताओ, लेकिन अगर ईयर आपको फिर भी याद रह जाता है तो इंट्रो पार्ट में आप एक तरीके से बताने के लिए सूटेबल रहता है, स्पेशली इन द केस जहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी एंथ्रोपोलॉजिस्ट का कोई एक बहुत रिमार्केबल थ्योरी, बहुत फेमस थ्योरी नहीं है जिसका कोई नाम हो, ठीक है। जैसे एम एन श्रीनिवास की आप बात करते हो तो एक थ्योरी उनकी संस्कृताइजेशन, जिससे वो ग्लोबली बहुत फेमस है। एलपी विद्यार्थी की सेक्रेड कॉम्प्लेक्स एमएनएस की बात करते हो, ठीक है। और भी कई सारे लोग की बात आप करते हो, मार्विन हैरिस कल्चरल मटीरियलिज्म के साथ जुड़े हुए हैं। अलग अलग स्कूल अलग अलग स्पेशल थॉट्स के साथ लोग एसोसिएटेड होते हैं। तो अगर किसी एंथ्रोपोलॉजिस्ट के काम में कोई एक ऐसे बहुत ही प्रोमिनेंट थ्योरी नहीं है, ठीक है, उसने एक बहुत सारे बड़े डोमेन के अंदर में, एक बड़े स्कूल ऑफ थॉट के अंदर में अपनी बात कही है, जैसे यहाँ पे सबके सब कल्चरल इवोल्यूशन में अपनी बात कह रहे हैं, अलग से कोई किसी ने थ्योरी का नाम नहीं रखा हुआ है, ठीक है अपने, तो वहां पे जरूरी हो जाता है कि आप इंट्रो पार्ट में ईयर लिख दो, उसका अगर कोई एक तरीके से एक किसी फ्रेज के साथ उसको एड्रेस किया जाता है, जैसे टाइलर में हमने क्या देखा, फादर ऑफ मॉडर्न एथनोग्राफी आप कह रहे हो, एथनोलॉजी कह रहे हो, sorry modern of father of modern ethnology कह रहे हो, फादर ऑफ मॉडर्न एंथ्रोपोलॉजी भी कह रहे हो, तो ऐसे टर्म्स के साथ यहाँ पे आपको वैसा टर्म दिख नहीं रहा है, ठीक है, और एकेडमिकली वो बात आप कोट नहीं कर सकते हो, मैंने स्लाइड में शुरुआत में लिखी है जो कि है जादूगर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, ये आप कहीं पेपर में आपको लिखना है नहीं, तो वहाँ पे ऐसी बायोग्राफिकल कॉन्टेक्स्ट देना जरूरी होता है। इनके और लास्ट लेक्चर में हमने दो एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो कवर किए, मेन और मैकलेनन, उनके में भी एक सिमिलैरिटी आपको देखने को मिल जाती है कि ये दोनों, ये तीनों इनफैक्ट स्कॉटलैंड में इनका जन्म होता है, ठीक है, हैं ये सारे के सारे ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजी स्कूल के अंदर भी, क्योंकि इनकी ट्रेनिंग और एक तरीके से वर्क जो है, कंट्रीब्यूटिंग वर्क जो है वो ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट के अंदर में आता है, उनके डोमेन में आता है, इसलिए कहने को तो ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट है, पर जन्म इनका कहाँ हुआ है आपको स्कॉटलैंड में देखने को मिलता है। ईयर वाइज हमने कहा था ना कि आप एक माइंड मैप बना लोगे कौन कब हुआ है तो आपको बहुत आसानी होती है। वैसे जो यूजीसी के लिए एंथ्रोपोलॉजी को लेके या फिर किसी और एग्जामिनेशन के लिए आ, किसी यूनिवर्सिटी एंट्रेंस के लिए दे रहे होते हैं तो उनको तो वैसे भी जरूरी होता है याद करना, पर हम यहाँ पे स्पेशल स्पेसिफिकली UPSC को केटर कर रहे हैं, तो इतना ज़रूरी नहीं है कि आपको याद करना ही करना है कि कौन कब पहले आया, लेकिन आपके दिमाग में रहे तो एक बहुत बढ़िया क्लैरिटी बन जाती है। आंसर में लिखने में आपको बहुत आसानी होती है और एक एक तरीके से आप होलिस्टिक वे में किसी भी थ्योरी को, किसी भी स्कूल को कवर कर लेते हो, कौन पहले आया, किसने किसका क्रिटिसिज्म किया होगा, कौन किससे बड़ा था, कौन किससे छोटा था, तो ये आपको पता होता है। तो 1854 अगर आप देख रहे हो, अगर आपने सारी थ्योरी सही से पढ़ी होंगी तो आपके ध्यान में होगा। हम सोच रहे हैं जो आपको दो पेजेस दिखाए इंस्टाग्राम वाले, टेलीग्राम वाले, उस पर हम इस तरीके के, ऑल्दो प्रीलिम्स में एंथ्रोपोलॉजी आपको पता ही नहीं है, लेकिन ताकि आपको ये सारी चीज़ें याद रहें अलग अलग एक तरीके से रीइंफोर्समेंट के मेथड के थ्रू, तो हम टाइम टाइम पे कुछ क्विजेज रखना शुरू करेंगे बिफोर द बैच स्टार्ट और ड्यूरिंग द बैचेस, जब आप बैच चल रहे होंगे लाइव बैचेस, तो उसमें हम कोशिश करेंगे कि इस तरह के क्विजेज रखें जिससे ये सारी चीज़ आपको याद रहे। ईयर, ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट है कि अमेरिकन है या फिर जर्मन है, उसकी बुक का नाम बताओ, बुक का पब्लिश हुई, इस तरह की चीज़ें जिससे रीइंफोर्समेंट के माध्यम से आपको चीज़ें याद हो। क्योंकि क्विजेज में नहीं आ रहा, लेकिन फैक्ट्स आपको याद रहना जरूरी है, याद करना मुश्किल होता है, एक बर्डन हो जाता है, कई सारी चीज़ें आप इतनी सारी चीज़ें याद करो, जीएस का भी उतना पोर्शन कवर कर रहे हो, डायनामिक पोर्शन आपका करंट अफेयर्स है उसको कवर कर रहे हो, तो हम कुछ एक्सरसाइजेस करेंगे, कुछ असेसमेंट ऐसे रहेंगे जिससे ये काफ़ी चीज़ें जर्नी जो आपकी इसको लेके चलने की वो बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाए। तो यहाँ पे आप देख रहे हो compare to other anthropologist in the classical evolutionary school, ये बहुत लेट में आते हैं, ठीक है। आपको देखने को मिलता है कि सबसे पहले कौन आया 1822 में, आई थिंक गेस आप चेक चेक कर लेना एक बार, मेन आ गए थे आपके, ठीक है। 27 28 के आसपास आई थिंक मैकलेनन का जन्म हुआ था, और आपके टाइलर जो है वो 1832 में सेकेंड ऑफ अक्टूबर गांधी जी का जिस दिन हुआ बाद में जन्म, उस डेट को हुए। ये उन सबसे बहुत आगे थे। सबसे पहले वाले मेन से देखो तो यहाँ पे 30-32 साल का डिफरेंस है यहाँ पे 1854 में, just three years before the revolt of 1857, उस समय इनका जन्म आपको देखने को मिलता है। और ये जन्म बहुत लेट में हो रहा है, तो जाहिर सी बात है ये कंपेयर टू अदर्स इनकी जो लाइफ होगी, लाइफ स्पैन होगा, वो बहुत ज़्यादा आगे तक जाकर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
बाकी लोग सेवेंटी एट्टी मान लो एवरेज एज अगर सिक्सटी सेवेंटी मान रहे हो तो बाकी लोग पहले उनकी डेथ हो जाएगी और ये सबसे लेटर फेज तक चलेंगे, क्योंकि ये सबसे तीस साल इनकी एज कम है, छोटे हैं। तो इसीलिए क्या कहा जाता है कि इनको last survivor of British classical anthropology कहा जाता है, क्योंकि सबसे लेट में हुए थे। तो ये बहुत नाइन आप देखते हो ट्वेंटी सेंचुरी में भी ये घुस जाते हैं और ट्वेंटी सेंचुरी में भी इनके वर्क्स आपको काफ़ी सारे पब्लिश होते हुए देखने को मिलते हैं। तो सबसे लेट में यही इनका ही डिमाइस होता है, सबसे लेट में यही जाते हैं जो प्रोमिनेंट क्लासिकल एंथ्रोपोलॉजिस्ट के अंदर में गिने जाते थे लोग। तो इसीलिए इनको कहा जाता है last survivor of the British classical anthropology. British की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, अमेरिकन जर्मन स्कूल की अभी बात नहीं कर रहे हैं। बेकोफेन है, मॉर्गन है, कई सारे लोग आ जाते हैं, लेकिन हम ब्रिटिश की अभी एक्सक्लूसिवली बात कर रहे हैं यहाँ पे। <clears throat> इनके में भी कॉमन है, यूजुअली आपको जहाँ पे क्लासिकल बात हो रही है इवोल्यूशनिज्म की, तो जो टूल्स है वो एक ही तरह के यूज करते रहते हैं, है ना। ऐसा नहीं कि सब लोग अपनी अपनी स्पेशल फीचर्स लेके आएंगे। स्कूल जब बदलेगा, थॉट बदलेगा, जैसे ब्रिटिश से आप अमेरिकन में जाओगे और अमेरिकन से जर्मन में जाओगे तो हो सकता है कुछ नया अप्रोच आ जाए, कोई एक नया टूल आ जाए, पर सेम स्कूल के अंदर सेम जगह पे जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट है वो यूजुअली कन्फाइंड करते हैं एक ही वे में। तो ये सबके सब या तो रिकंस्ट्रक्शन को यूज कर रहे होते हैं या तो कंपैरेटिव मेथड को यूज कर रहे होते हैं, और दोनों में एक सिमिलैरिटी है कि दोनों कंपैरेटिव आप करोगे चाहे रिकंस्ट्रक्शन का मेथड करो, तो वहाँ सर्वाइवल का जो आपका सिस्टम है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सर्वाइवल के थ्रू आप ट्रेस करते हो एवोल्यूशनरी स्कीम को, अपने जो भी आप स्केमा उसका दे रहे होते हो, जो सीक्वेंसेस आप कंस्ट्रक्ट कर रहे होते हो। अब इनके हिसाब से एक बात इन्होंने इंपॉर्टेंट कही हुई थी कि इवोल्यूशन ऑफ सोसाइटी जो है, है ना, वो इस फैशन में आपको देखने को मिलता है, from magic to religion to science. इनका मानना था जो सबसे पहला स्टेज है वहां पे बिलीफ की किन चीजों पे था, एक सुपरनैचुरल एंटिटी से जुड़ी चीजें थी, जैसे आप कह सकते हो टोटम जैसी चीज होती है, ठीक है। उसके साथ लोगों का प्रिमिटिव मैन का एक तरीके से झुकाव था, एक कनेक्शन था, जिसको ये सुपरनैचुरल बिलीफ के साथ अपने एसोसिएट करते थे, जो बाद में ग्रेजुअली जैसे जैसे ह्यूमन का एक तरीके से कॉग्निटिव प्रोग्रेशन आपको देखने को मिलता है, विचार के तौर पे, ज़िहानी तौर पे, या फिर आप कह सकते हो दिमाग के तौर पे जो उनका डेवलपमेंट देखने को मिलता है, तो धीमे धीमे वो प्रोग्रेस करते हैं, रिलीजन पे आते हैं और फाइनली वो लास्ट स्टेज जो है आपकी साइंस पे आपको देखने को मिलती है। तो ये इन्होंने सीक्वेंस बताया था, है ना। ये कल्चरल इवोल्यूशन का पैटर्न है अकॉर्डिंग टू frazer. Frazer ने ये बात कही हुई है। अब इनके वर्क्स की, बायोग्राफिकल वर्क जब आप देख रहे होते हो तो उसमें एक जरूरी चीज होती है कि कंट्रीब्यूशन क्या है उनका, कुछ बताओ आप, वो भी आप उनके वर्क के थ्रू बताओ तो ज्यादा ल्यूसिड होता है। तो सबसे पहले इन्होंने एक आर्टिकल लिखा था that was called totem and taboo, ठीक है। और ये कहाँ पे लिखा हुआ था, इनके एक तरीके से आप कह सकते हो एक एलाई थे, एक लोग के साथ, एक प्रोमिनेंट फिगर के साथ ये एसोसिएटेड हो गए थे, इनकी काफी बन रही थी उस समय उनके साथ। हम लाइव क्लासेस में इसका डिस्कशन करेंगे, बैकग्राउंड थोड़ा डिटेल में बताएंगे, अभी शॉर्ट में इसको बता देते हैं बिना स्ट्रेच किए हुए। तो एक एडिटर थे, एडिटर किस चीज के, रॉबर्ट स्मिथ साहब थे, जो कि इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका ब्रिटानिका के बारे में आपने सुना होगा, कई बार देखते हो डिक्शनरी उसकी आप देखते हो। तो इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका जो है उसके ये एडिटर थे। किस ईयर में आप देखने को मिल रहा है, इस एटीज के फ्रेम में, मिड एटीज के बाद के फ्रेम में रॉबर्ट स्मिथ जो है उसके एडिटर का काम कर रहे हैं, ठीक है। और इनका काफी जुड़ाव था जो हम बात कर रहे हैं, अच्छे इनके एक तरीके से रिलेशनशिप थे किसके साथ, frazer साहब के साथ। तो इन्होंने उनको इन्वाइट किया एक तरीके से, उनको बोला कि आप आके इसमें आर्टिकल अपना पब्लिश करो। एडिटर है तो एडिटर के पास पावर है, राइट है, है ना। तो उन्होंने बोला कि आके आप इसमें लिखो। तो ये जो आप देख रहे हो टोटम और टैबू का जो वर्क है, ये उसी टाइम पे जब रॉबर्ट स्मिथ आपको एडिटर देखने को मिलते हैं, उनके इन्विटेशन पे आके frazer ये आर्टिकल लिखते हैं। और ये कब पब्लिश होता है, 1888। एडिशन कौन सा इंसाइक्लोपीडिया का, नाइन्थ एडिशन है, जिसमें ये आपको वर्क यहाँ पे लिखा हुआ है पब्लिश होते हुए देखने को मिल जाता है। तो ये रही इनके बाद जहां पे हमने बात की कि यहाँ किस तरीके से ये पब्लिश करवाए हुए हैं, ठीक है। अब देखते हो आप अलग अलग सेवेज, यहाँ पे बात करेंगे वो कि किस तरीके से हर मेंबर जो होगा सोसाइटी का, एक क्लैन होगा आपको सोसाइटी में देखने को मिलेगा, और हर मेंबर जो होगा उस क्लैन का वो अपने आप को एसोसिएट करेगा किसी चीज के साथ जिसको आप कहोगे टोटेम है। अभी हम नेक्स्ट स्लाइड पे देखेंगे टोटम को एक क्या क्या रहे हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है कि टोटेम और टैबू के ऊपर इन्होंने बात कही है। अब टोटेम के ऊपर कहा क्या और टोटम है क्या, वो आप पहले समझ लो। जैसे आप देखते हो अलग अलग सोसाइटीज में कुछ लोग होते हैं, कुछ पेड़ होते हैं, कुछ ट्रीज होते हैं जिसको बहुत सेक्रेट करके माना जाता है। कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिसको कहते हैं यहाँ पे अरे इसको टच मत करना, है ना, ये किसी गॉड के साथ या किसी डीटी के साथ एसोसिएटेड है। जैसे आप हिंदू कल्चर में अगर कहो, कहो बात कहो, वैसे तो टोटम एक प्रिमिटिव बिलीफ फॉर्म है, लेकिन उसके जो आपको रेमिनिसेंस देखने को मिलते हैं, उसके जो अवशेष देखने को मिलते हैं, उसको आप कनेक्ट करके देख सकते हो। हमारे कल्चर में भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, कुछ ऐसी जगह होती हैं जो बहुत ही ज़्यादा सेक्रेड होती है। कहीं पे कोई आपको देखने को मिलता है, कहीं फुटप्रिंट है ज़मीन पे तो उसको माना जाता है किसी डीटी का है तो उसको उसके आसपास नहीं जाना है। कोई पेड़ है, जैसे आप काऊ का भी एग्जाम्पल ले सकते हो, तो कुछ भी हो सकता है, नेचुरल ऑब्जेक्ट हो, हो सकती है, नॉन नेचुरल ऑब्जेक्ट हो सकते हैं, ठीक है, प्लांट हो सकता है आपका, एनिमल हो सकता है, कोई भी चीज़ होता है जिसके साथ एक सुपर नेचुरल पावर का बिलीव जो है वो जोड़ दिया जाता है और उसको काफ़ी सेक्रेड स्टेटस दे दिया जाता है, पवित्र दर्जा एक दे दिया जाता है, और लोग उसको किसी तरीके से हर्ट नहीं कर सकता। अगर आप हर्ट करोगे तो उसको एक तरीके से टर्म उसके लिए एक और आ जाता है जो इनके आर्टिकल का ही टर्म है, टैबू बोला जाएगा, ठीक है। तो टोटम वो ऑब्जेक्ट है जिसको आप एक तरीके से बहुत ज्यादा हाई रिगार्ड्स में कंसीडर कर रहे हो, अपने सुपर नेचुरल बिलीव्स को उसके साथ जोड़ रहे हो, उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो, हार्म नहीं कर रहे हो, है ना। और उसको अगर आप किसी तरीके की हानि पहुंचाते हो, किसी तरह से हर्ट करते हो, या फिर उसके उसके अगर आसपास कुछ भी ऐसा करते हो, दुर्व्यवहार वाली चीजें होती है, डिसरिस्पेक्टफुल बिहेव करते हो, तो उसको क्या किया जाएगा, अमान्य कहा जाएगा, ठीक है, that is not acceptable behaviour. और उसको कहा जाता है टेक्निकल टर्म में, रिलीजियस टर्म में आपको कि ये टैबू, ये चीज टैबू है, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो नॉन नॉट एक्सेप्टेबल है, ठीक है, निषेध जिसको आप कहते हो हिंदी में, उस तरह की चीजें होती है टैबू के अंदर में कंसीडर की जाती है, that you are not suppose to do and if you are doing that you are likely to get punished, ठीक है। तो इस तरह की चीजें होती हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो कि 1910 में इन्होंने टोटेमिज्म एक्सोगैमी करके, टोटेमिज्म और एक्सोगैमी करके इनका एक पब्लिकेशन आया, पब्लिश किया इन्होंने, ठीक है। चार वॉल्यूम की ये बुक थी, जहां पे इन्होंने ओपाइन किया कि जो आपका प्रिमिटिव का बिलीव है, रिलीजियस बिलीव है, टोटम के ऊपर जो हमने बात की कि बिलीव कर रहे हैं, ये कहां से आता है, ये सोल से आता है।
टाइलर भी सोल के बात कर रहे हैं ना, टाइलर कह रहे हैं इंसान मर जाता है तो दो तरह की सोल आपको देखने को मिलती है, बॉडी सोल है और फ्री सोल या फिर घोस्ट सोल होती है। लेकिन वो उसको स्पिरिट के फॉर्म में ही मान रहे हैं, है ना। वो ये नहीं कह रहे हैं कि वो स्पिरिट जो है किसी प्लांट में चली जाती है, किसी प्लांट के साथ एसोसिएट हो रही है, किसी एनिमल के साथ एसोसिएट हो जा रही है, ये अलग बात कर रहे हैं, ये थोड़ा डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। मान ये भी रहे हैं कि ओरिजिन सोल से हुआ है, लेकिन जब सोल से ओरिजिन होता है तो वो सोल किसी प्लांट और किसी ऑब्जेक्ट के साथ, मटेरियल इमेटीरियल ऑब्जेक्ट के साथ, सॉरी मटेरियल ऑब्जेक्ट के साथ वो जुड़ जाएगी, अपने आप को उसके अंदर मैनिफेस्ट करेगी, और वो चीज़ जो है क्योंकि उसके अंदर सोल जा चुकी है इंसान की, तो काफ़ी उसको हाई रिगार्ड्स में रखा जाता है, वो रिस्पेक्टेबल एक सेक्रेड ऑब्जेक्ट की तरह देखे जाने लगती है। तो उन्होंने कहा यहाँ पे देखिए, savages believe the souls of human beings after death resided in plants, trees, animal, bird, किसी भी चीज में जा सकती है। और अब उसको सेक्रेड मान रहे हो तो जाहिर सी बात है, हमने जो अभी बात कही जब हम टैबू वाला कॉन्सेप्ट समझ समझा रहे थे आपको कि उसको हार्म करना मना हो जाता है, तो वहां पे आप किलिंग या फिर ईटिंग उसको किसी एनिमल के अंदर किसी प्लांट के अंदर, तो उसको खा नहीं सकते हो आप, मार नहीं सकते हो, हर्ट नहीं कर सकते हो, इवन डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते हो। तो यहाँ तो दो ही टर्म है, ईटिंग किलिंग, लेकिन कुछ भी आप इसको ब्रॉडर सेंस में ले सकते हो, हार्म नहीं करना है, डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है, किसी भी तरीके का मिसट्रीटमेंट उसके साथ नहीं करना है, जिस तरीके जिससे उसका एक तरीके से डिसरिस्पेक्टफुल बिहेवियर में आपका काउंट किया जाए कि आप अच्छे से उसके साथ नहीं कर रहे हो बिहेव उस चीज़ के अराउंड, ठीक है। तो एक प्रोटेक्टेड स्टेटस उसके अराउंड कंस्ट्रक्ट किया जाता है, ह्यूमन जो होते हैं सोसाइटी के उसको प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। तो वही चीज़ उन्होंने समझाई हुई है, और सारी चीज़ें जो उसके आसपास आप गलत करोगे उसको टैबू, यानी कि स्ट्रिक्टली टैबू, जिसको हमने कहा कि एक तरीके से रेगुलेट करके बोल दिया जाएगा कि ये चीज़ें रिस्ट्रिक्टेड है, ये नहीं कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मना है करना, तो उस चीज़ को बोल दिया जाएगा टैबू हो गया वो। तो ये इन्होंने यहाँ बताया हुआ था टोटेमिज्म और एक्सोगैमी के अंदर में, जो कि वर्क का पब्लिश हुआ इनका 1910 में। एक और बात ये बताते हैं, ओरिजिन कैसे हुआ टोटम का, है ना। तो ये इसका ओरिजिन बताने के लिए अरुंटा ट्राइब्स, आपने कई बार नाम सुना होगा, ये ट्राइब आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे, अरुंटा ट्राइब जो कि ऑस्ट्रेलिया की एक ट्राइब है, नेटिव पीपल, एक एथनिक ग्रुप है, एक ट्राइबल ग्रुप है। तो उनके में आपको देखने को मिलता है कि जो टोटेम होता है, हम बात कर रहे हैं ना कि प्लांट में भी हो सकता है, एनिमल में भी हो सकता है, तो ये बताते हैं कि अरुंटा ट्राइब्स के पीपल के बीच एक ऐसा बिलीफ है कि जो कंसेप्शन है या फिर किसी विमेन का प्रेगनेंसी प्रेग्नेंट होने का जो फिनोमेना है वो टोटम के थ्रू हो रहा है। यानी कि एक पर्टिकुलर टोटम है, आप मान लो एक्स वाई जी, इसको एक टोटम मान लो आप, ठीक है, स्टाइलिश को स्पेन को एक तरीके से आप एक टोटम मान लो, और ये कोई प्लांट है, एनिमल है, एक टोटम है, इसके पास अगर कोई विमेन जाती है, इसको टच करती है, इसके पास कोई एक रिचुअल परफॉर्म करती है, सराउंड करती है, तो वो उससे प्रेग्नेंट होगी, ठीक है। तो इस तरीके से माना जाता है। और ऐसे कोई भी टोटम, ये वन ऑफ टोटम का टाइप है, टाइप ऑफ टोटम आप जब पढ़ रहे होगे, जब हम मैरिज का इंस्टीट्यूशन जो आपके पेपर वन में है सिलेबस के अंदर में, जब हम पढ़ रहे होंगे तो टाइप्स ऑफ टोटम आता है, बहुत तरीके के होते हैं, ठीक है। क्लासिफिकेशन अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीके से दिया है। क्लैन टोटम हो सकता है, क्लैन टोटम क्या होता है, एक पूरे क्लैन का एक सिंगल टोटम रहेगा, ठीक है। और आपको देखने को मिलता है सेक्स टोटम, आपको देखने को मिलता है। सेक्स टोटम में क्या होता है, एक जेंडर का यानी एक सेक्स का मेल का अलग, एक क्लैन के अंदर एक मेल का अलग टोटम होगा, फीमेल का अलग टोटम होगा। उसी तरीके से एक लास्ट टाइप, मतलब है तो इससे काफी ज्यादा टाइप्स, लेकिन एक लास्ट टाइप आप अगर यहाँ पे समझना चाहो तो उसको कहते हैं कंसेप्शन टोटम।
कॉन्सेप्शन टोटम क्या होता है? वो चीज़ है जिसके अराउंड माना जाता है कि आप उस टोटम के पास जाओगे तो उससे प्रेगनेंसी अकर हो सकती है। It has a power to make a person a women pregnant. तो यही कहा जाता है, इनका बिलीव था अरुंटा ट्राइब का कि इनका जो टोटम है दैट है, that is type of conception totem, उसके पास जब कोई जाती है, लेडीज जा रही है, विमेन जा रही हैं, तो वो प्रेग्नेंट हो सकती हैं। तो इसीलिए इन्होंने एक और बात कही इस वाले पॉइंट के बाद 1910 में जो चीज़ें समझाई उन्होंने, उसके साथ इन्होंने कहा कि जो ओरिजिन है वो फीमेल लाइन से हुआ है, मेल लाइन से नहीं हुआ है, क्योंकि कि कैसा नेचर का है आपका, कंसेप्शन नेचर का है टोटम। सबसे पहला टोटम जो बात करें प्रिमिटिव देखने को मिलता है वो कंसेप्शन टोटम इनको देखने को मिलता है। इसलिए उन्होंने कहा कि ये फीमेल लाइन से ओरिजिनेट हुआ होगा। फीमेल लाइन से क्यों? क्योंकि ऑफकोर्स मेल जो है वो जा, जाके प्रेग्नेंट नहीं होने जा रहा है, प्रेग्नेंट ऑफकोर्स फीमेल हो रही है। तो इसीलिए इन्होंने कहा कि जो ओरिजिन है वो आपको देखने को मिलता है कि totem came from the female side not the male side. ये उन्होंने दूसरी बात कही इसी के साथ एसोसिएट करके, इसी के साथ जोड़ के। नेक्स्ट आप देखते हो इन्होंने कहा कि ओवर कोर्स ऑफ टाइम, ठीक है, कुछ समय बाद ये सारी चीज़ें हो रही हैं, एक तरीके से आपने टोटम की एक ओरिजिन होती है, फिर उसके साथ कुछ चीज़ें रिस्ट्रिक्टेड कर दी जाती हैं कि ये आप इसको रिस्पेक्ट करना, ये सब चीज़ नहीं कर सकते हो, तो टैबू आया। उसके बाद इन्होंने कहा कि ओरिजिन कहाँ से हुआ, सबसे पहले फीमेल लाइन से हुआ। नेक्स्ट बात ये कह रहे हैं कि थोड़े समय बाद ये जो टोटम का फिनोमेना है ये हेरिडेटरी हो जाता है, यानी मैं अगर हूँ, मेरे अगर एंसेस्टर्स होंगे, ठीक है, योर फादर, योर ग्रैंडफादर, उनके ग्रैंडफादर, उनके फादर, इस तरीके से आप देखोगे तो उन सबका एक ही टोटम होगा, किसी का वो सेम लाइन में चलता रहेगा। तो क्या हो गया, ये वंशानुगत हो गया है ना, किस तरीके से, एक तरीके से हेरिडेटरी हो गया, एक लाइन में चल रहा है। तो ये बात इन्होंने कहा कि हेरिडेटरी हो गया। अब इससे इसकी यूटिलिटी क्या हुई, हेरिडेटरी हो गया तो माने जाने लगा कि अगर कोई भी, आप समझ लो एक फैमिली ट्री बना रहे हो, एक इंडिविजुअल है, उसके ये एक तरीके के ब्रांच है, ठीक है, इस तरीके से आप मान लो इसमें भी ऐसे करके ब्रांचिंग है, ये सबसे ऊपर एंसेस्टर और ये एक के बाद एक के बाद एक प्रोजेनी उसकी आती हुई आपको देखने को मिलती है। तो इन सबका टोटम जाहिर सी बात है एक है, है ना, हमने बात की क्लैन टोटम है, तो पूरे के पूरे क्लैन का उनका जो आप कहोगे वो टोटम एक ही है। तो एक मैरिज का रेगुलेशन लग जाएगा कि जिनका टोटम सेम है वो आपस में शादी नहीं कर सकते। अगर कर पाते, हमने कल बात कर रहे थे जब मैकलेनन की, तो हमने कहा था दो टर्म आए हुए थे, उन्होंने कॉइन किए हुए थे, एक था एक्सोगैमी, एक था endogamy. Endogamy is when you are marrying within the group, within your own group. वो कास्ट ग्रुप हो सकता है, क्लास ग्रुप हो सकता है, गोत्र हो सकता है, प्रवर हो सकता है, विलेज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो क्लैन भी एक वैसा ही ग्रुप है। और एक्सोगैमी जब आप उसके बाहर कर रहे होते हो तो यहाँ पे देख रहे हो ग्रुप के अंदर, यानी कि आपका टोटम का जो ग्रुप है इसको आप गोत्र के सिस्टम से एक तरीके से रिलेट करके देख सकते हो। तो आप कह रहे हो कि जब अपने ग्रुप के अंदर इंसान जो मैरिज कर रहा है वो प्रोहिबिटेड हो गई, यानी कि एंडोगैमी मना हो गई, जिसका सेम टोटम है वो लोग आपस में मैरिज नहीं कर सकते। दैट इज वाई यहाँ पे एक्सोगैमी का आपको राइज देखने को मिलता है। Exogamy was developed as a mean of preventing inbreeding, ताकि आपस में जो एक तरीके से जो सेम टोटम से जुड़े लोग हैं क्लैन के, वो आपस में मैरिजेस ना करें, मेटिंग ना करें, इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए एक्सोगैमी आ गई। तो एक्सोगैमी को एज अ रूल ये गवर्न करने लगा टोटम, कि तुम्हारा टोटम भैया सेम है तो एक तरीके से तुम आ, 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 एक तरीके से मैरिज नहीं कर सकते हो, यानी एक्सोगैमी नहीं, सॉरी एंडोगैमी नहीं कर सकते हो। तुम्हें करना क्या है, एक्सोगैमी, किसी और टोटम को। जैसे आप मान लीजिए कि आप टाइगर को एज ए टोटम मान रहे हैं, तो आप टाइगर को जितने लोग मान रहे हैं आपके ग्रुप में, आपके विलेज के आसपास, आपके विलेज के इवन बाहर, उन सारे लोगों को आप उनसे मैरिज नहीं कर सकते हो। आप जाके मैरिज किससे करोगे, कोई जाके अगर लॉयन को मान रहा है या किसी और बर्ड को मान रहा है, किसी प्लांट को मान रहा है, उसके ग्रुप में आपके जाके कर सकते हो। <clears throat> तो यहाँ से एक्सोगैमी का कॉन्सेप्ट आ जाता है। नेक्स्ट चीज इनका सबसे एक तरीके से विशाल का है, बहुत ही मॉन्यूमेंटल वर्क जो आता है, सेलिब्रेटेड वर्क आता है, जिसको यहाँ पे आपने टाइटल दिया है गोल्डन बाउ। लास्ट स्लाइड में भी आप देखोगे ये मेलिनोस्की जो एक बहुत प्रोमिनेंट टाइलर के बाद शायद सबसे अधिक लोगों ने इनका ही नाम सुना हो, ब्रोनिस्लाव मेलिनोस्की का, जो कि फंक्शनल स्कूल के साथ, या हम इवोल्यूशनरी स्कूल को यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, वो आपके फंक्शनल स्कूल के साथ कंसर्न्ड है। और उन्होंने एक बात कही हुई थी कि जो गोल्डन बाउ है वो ग्रेटेस्ट एक तरीके से लिटरेचर ऑफ ऑल टाइम है, काफ़ी तारीफ की थी, वो लास्ट स्लाइड में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, अभी उसकी जरूरत नहीं तो हम डिस्कस नहीं करते हैं। तो ये इन्होंने एक तरीके से पब्लिश की और ये तीन एडिशंस में आई, समझ रहे आप। फर्स्ट एडिशन आया, उसके कुछ साल बाद दस साल के, के डिफरेंस पे दूसरा आया, फिर एट ईयर्स के समय से लेके फिफ्टीन ईयर्स के समय तक तीसरा एडिशन आया इन मल्टीपल कॉपीज। और ये तीन जो एडिशंस हैं ये लगभग लगभग आपके यहाँ पे बटे हुए थे सेवनटीन, यहाँ आपके देखो देखो मिल रहा है कि सत्रह के सत्रह वॉल्यूम्स में बटा हुआ है। थ्री एडिशंस वर डिस्ट्रीब्यूटेड और डिवाइडेड इन सेवनटीन वॉल्यूम्स। सबसे पहला जो वर्क आया उसमें एक वॉल्यूम आपको, दो वॉल्यूम देखने को मिलते हैं पहले एडिशन में, दूसरे वॉल्यूम में आपको तीन देखने को मिलता है, और लास्ट जो आया उसमें आपको देखने को मिलेंगे कि बारह, आपको ट्वेल्व वॉल्यूम्स देखने को मिलते हैं थर्ड एडिशन में। तो टोटल इसका आपको देखने को मिलता है सेवनटीन वॉल्यूम्स उसके अंदर में पब्लिश हुए थे। और ये सबसे पहला वॉल्यूम जो आया था, ईयर अगर आपसे पूछे तो जो सबसे पहला आता है तो आप उसी को मेंशन करते हो, है ना। तीन एडिशंस अलग अलग समय में आए, लेकिन ईयर अगर आपको मेंशन करना हो तो 1819 में आई थिंक, एक बार अभी कंफर्म कर लेते हैं, हाँ 1890 में सबसे पहला आया था। उसके बाद वाला जो वर्क है वो 1908 से लेकर के दूसरा 1900 में आया, फिर 1908 से 1915 तक तीसरा एडिशन पब्लिश होता हुआ अलग अलग समय में, क्योंकि लास्ट वाले में 12 वॉल्यूम्स थे, काफी बड़ा जो वर्क था। ये सबसे सेलिब्रेटेड वर्क है, क्लासिक कहा जाता है इसको in the study of anthropology of religion और एंथ्रोपोलॉजी ऑफ मैजिक, टोटम और टैबू। तो ये बहुत ही ज्यादा रिमार्केबल एक वर्क है, <clears throat> इसलिए इसकी स्टडी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब बात यहाँ पे होती है कि गोल्डन बॉ में ये कह क्या रहे हैं ना, तो गोल्डन गोल्डन बॉ जो है उसमें frazer ये कह रहे हैं कि जो अर्ली मैन है उसको साइंस के बारे में कुछ नहीं पता था। साइंस के बारे में उसका जो भी व्यू था साइंस के बारे में पता, मतलब ये नहीं कि उसको रॉकेट कैसे चलाना है, टीवी कैसे बनती है, फ्रिज कैसे बनती है, ये वाला साइंस नहीं। साइंस का मतलब है एक सिस्टमेटिक ब्रैकेट ऑफ नॉलेज जहां पे आप चीज को रेशनली देख रहे हो, है ना।
किस चीज़ के पीछे कोई लॉजिक हो सकता है, रेशनल हो सकता है, उस बेसिस पे आप कह रहे हो। तो इनका मानना था कि प्रिमिटिव मैन इन सारी चीज़ों को नहीं देखता था, इग्नोर करता था, उसके बीच में रेशनल का ये जो लॉजिक का जो तर्क शक्ति की जो पावर है वो डेवलप नहीं हुई थी। तो प्रिमिटिव मैन इन सब चीज़ों से दूर था और उसकी सारी की सारी जो बातें थी मैजिक के अराउंड वो दो प्रिंसिपल्स पे काम करती थी। साइंस नहीं आया था, मैजिक का आपको देखने को मिलता है फर्स्ट स्टेज पे, और मैजिक भी इन्होंने बताया कि वो दो प्रिंसिपल के अराउंड उनका पूरे के पूरे मैजिक के बिलीफ जो थे वो घूम रहे होते थे। पहला लॉ जो था उसको आप कहते हो लॉ ऑफ सिमिलैरिटी, ठीक है, और दूसरा लॉ जो है उसको कहते हो law of contact. Law of similarity जो है ये क्या, क्या सपोज करता है एक तरीके से, इसका मानना क्या है, लॉ ऑफ सिमिलैरिटी मानता है कि लाइक प्रोड्यूसर्स लाइक, एक तरह की चीजें उसी तरह की चीज को प्रोड्यूस करती है। जैसा इनका इससे क्या मानना था, जैसे रेन होती है, ठीक है, तो देख रहे हैं कि पानी गिर रहा है एक तरीके से, या फिर आप देख रहे हो कि अगर कोई थंडर आ रहा है, थंडर की आवाज आती है पहले, फिर उसके बाद रेन हो रही है, तो उन्होंने सोचा कि ये जो बारिश हो रही है इसकी वजह एक्चुअली थंडर है, बादलों का एक तरीके से गरजना या फिर वो जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है उसकी वजह से ये फिनोमेना हो रहा है। तो इन्होंने क्या किया, बहुत ऊंचे जगहों पे जा करके पत्थर को रोल करने लगे, पत्थर को पहाड़ियों से फेंकने लगे, क्योंकि उनको लगा कि ये वॉइस जो साउंड इससे निकलेगी जब पत्थर नीचे जा रहा होगा स्लोप से, तो वो सेम होगी जैसे बा, बादल गरजते हैं, तो, तो उनको इनका मानना था कि इससे बारिश हो जाएगी। या फिर सेम एक और एग्जाम्पल इसका आप ले सकते हो डॉल के साथ, है ना। डॉल में इनका मानना था कि आप डॉल को अगर पिंच करते हो, उसके अंदर सुई मारते हो, जो ब्लैक मैजिक की प्रैक्टिस आपने कई मूवीज में देखी होगी, कॉन्ज्यूरिंग है या फिर कई भी मूवीज है, इंडिया की भी मूवीज होंगी उनमें देखा होगा आपने, तो डॉल के अंदर वो किसी तरह से पिंच कर रही है, उसके हेड में पिंच कर रही है, तो दूर बैठा इंसान, सॉर्ट ऑफ वाईफाई कनेक्शन है, और दूर बैठे हुए इंसान में भी आपको देखने को मिल रहा है कि उसके सर में भी ब्लीडिंग होने लग रही है, या फिर उसके कहीं आ, किसी भी तरीके से पैरों पे पिंच कर रहा है तो पैरों में उसके प्रॉब्लम हो जा रही है, चोट जा रहा है, गिर जा रहा है वो। तो ये सारी चीज़ इनका मानना था कि एक तरह की चीज़ दूसरी उसी सिमिलर तरीके के एक्शन को प्रोड्यूस करती है, लाइक प्रोड्यूसेस लाइक। और इसके साथ जो मैजिक एसोसिएटेड था, टाइप ऑफ मैजिक जो एसोसिएटेड था, उसको होम्योपैथिक या फिर इमिटेटिव मैजिक कहते थे, है ना। इमिटेटिव क्यों? क्योंकि नकल, एक तरीके से जो एंड प्रोडक्ट आपको अचीव करना है उसी की नकल कर रहे हो। साउंड आपको चाहिए बादल के गरजने की, तो आप उसकी नकल करके पत्थरों को गिरा रहे हो ताकि वैसा ही साउंड प्रोड्यूस हो पाए। दूसरा है लॉ ऑफ कॉन्टैक्ट, ये प्रिज्यूम करता है once in contact always in contact, एक बार संपर्क में आ गया, संपर्क स्थापित हो गया तो वो हमेशा रहता है। तो इसका क्या मानना है कि जैसे इससे जो मैजिक रिलेटेड है उसको आप क्या कह सकते हो, इसके साथ जो मैजिक एसोसिएटेड है उसको आप कंटेजियस मैजिक कहते हो, है ना। और इसका ये मानना है कि जो चीज़ एक बार आपने टच कर दी, छू दी, आपके साथ एसोसिएटेड हो गई, उसका आपके साथ एक परमानेंट कनेक्शन बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई ड्रेस पहना हुआ है, ठीक है, आपके हेयर्स हैं, है ना, आपके नेल्स हैं, ये सब आपके साथ कॉन्टेक्ट में है, तो इनका एक तरीके से परमानेंट एसोसिएशन हो जाता है आपके साथ, और कोई भी चीज़ आप उसके साथ करोगे तो उसका इफेक्ट आप पे पड़ रहा होगा। तो आपने देखा होगा कहीं कई सारे शोज आते हैं आपके, फॉरेन शोज देख लो, इंडियन शोज देख लो कहीं भी, तो उसमें क्या होता है नेल्स को या फिर आप देखते हो कि हेयर को उठा के एक तरीके से डॉल पे रैप अप करके किसी तरीके से हेयर को बर्न कर रहे हैं, तो इंसान को जिसका हेयर है उसको प्रॉब्लम हो रही है। तो इसका इन्होंने एग्जाम्पल यही दिया, हेयर और नेल्स और कोई भी चीज़ जो इंसान के साथ एसोसिएटेड है, उसके कपड़े हो सकते हैं या कोई भी चीज़ हो सकती है। तो दूसरा मैगेज इन्होंने इस तरीके का बोला।
<clears throat> लेकिन ये जो मैजिक पे बिलीव था, जो सारी बातें कह रहे हैं, ये बहुत लंबे समय तक स्टैंड नहीं हुई, मतलब इनकी थ्योरी स्टैंड नहीं हुई ऐसा नहीं है। इनकी जो बातें इन्होंने कहा कि ये बहुत लंबे समय तक प्रिमिटिव मैन ने इसके अराउंड घूमता नहीं रहा उसका दिमाग, धीमे धीमे उसने प्रोग्रेस किया। लेटर फेजेस में ह्यूमन का माइंड जो है प्रोग्रेस करेगा, और प्रोग्रेस करेगा तो वो देखेगा कि यार हर बार ऐसा नहीं हो रहा है, है ना। जैसे आमिर खान सोचते रहते हैं मूवीज के बीच में, अच्छा ये हो गया वो हो गया, तो उसी तरह का आपको फिनोमेना देखने को मिलेगा कि एक दो बार तो हो सकता है कोइंसिडेंस से, तुक्के से इन्होंने देखा कि हम पत्थर फेंक रहे हैं और बारिश असली में हो गई, लेकिन वो चीज़ हर बार आपको देखने को नहीं मिली। हर बार ऐसा नहीं हो सकता ना कि आप पत्थर फेंको। तो उन्होंने देखा होगा कि यार दस में से मैक्सिमम थ्री टाइम्स आपको देखने को मिल रहा है कि हम पत्थर फेंक रहे हैं तो बारिश हो रही है, सात बार ऐसा नहीं हो रहा है। यानी हमारा जो लॉजिक है, हम जो चीज़ सोच रहे हैं वो गलत है, हम गलत कंक्लूजन बना रहे हैं दो चीज़ों के बीच में, दो अलग वेरिएबल्स के बीच में एक रॉन्ग जो रिलेशनशिप है उसको स्टैब्लिश कर रहे हैं। तो इनका माइंड क्योंकि प्रोग्रेस हो गया था तो ये रेशनल को ढूँढने लगे, तो कह रहे भाई रिजल्ट नहीं निकल रहा है, मतलब ये हम सही चीज़ नहीं सोच रहे, हम गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, ये रॉन्ग नंबर वाली चीज़ वहाँ पे वो स्टैब्लिश करते हैं कि तो भैया रॉन्ग नंबर है। तो उनका जो चीज़ है वो एक तरीके से रिलीजन पे शिफ्ट हो जाता है। वो मानने लगते हैं कि ये हमारे करने से कुछ नहीं हो रहा है, मैजिक का खेल नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे जो सीन है वो किसका है, किसी सुपर नेचुरल एंटिटी या सुपर नेचुरल पावर का है जो हर चीज को एक तरीके से गवर्न कर रहा है, और वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, उनके कंट्रोल में। इसलिए हमें उन्हें प्लीज करना होगा, उन्हें खुश करना होगा, तब हमारे साथ जो हमको प्रोडक्ट चाहिए, जो हमको कंक्लूजन चाहिए, जो हमें रिजल्ट चाहिए, जो हमें आउटकम चाहिए, वो चीज़ हो पाएगी, वो चीज़ फुलफिल हो पाएगी। तो मैजिक से आपको देखने को मिलता है ट्रांसफर हो जाता है किधर, रिलीजन पे। मैजिक प्रोग्रेस इनटू रिलीजन, और जो मैजिक को परफॉर्म करने वाले मैजिशियन थे उनकी जगह किसने ले ली, रिप्लेसमेंट किससे हो गया, रिलीजियस स्पेशलिस्ट थे, जो बाबा कह सकते हो या फिर सेंट्स कह सकते हो, अलग अलग कल्चर में अलग अलग जो देखने को मिलते हैं रिलीजियस स्पेशलिस्ट जिनको आप बोलते हो, है ना, <clears throat> मौलवी हो गए, पंडित्स हो गए, इस तरीके की चीजें। ये तो हम बहुत लेटर फेज की बात कर रहे हैं ये लोग, लेकिन आपको एग्जाम्पल देने के लिए ताकि आपको समझने में आसानी हो कि रिलीजियस स्पेशलिस्ट किसे कहते हैं। फादर्स हो गए जैसे चर्चेस में आपको देखने को मिलते हैं, पोप्स हो गए, इन लोग को रिलीजियस स्पेशलिस्ट के तौर पे आप कंसीडर कर सकते हो। तो मैजिशियन से शिफ्ट हुआ रिलीजियस स्पेशलिस्ट में, और मैजिक से किधर हुआ, रिलीजन की डायरेक्शन में। तो ये चीज आपको देखने को मिली, और रिलीजियस स्पेशलिस्ट की तरफ शिफ्ट हुआ। ये माना जाने लगा कि रिलीजियस स्पेशलिस्ट जो एक तरीके से मीडिएटर है, इंटरमीडियरी है, वो हमारी बात को सुपर नेचुरल बीइंग तक पहुंचा रहा है, तो यानी हमें उससे भी खुश करना होगा, उससे भी हमारा बिहेवियर, हमको उससे भी बिहेव सही से करना होगा, तभी वो हमारी बात पहुंचाएगा, ठीक है। तो उसकी जो इंसान की जो रिलीजियस स्पेशलिस्ट है उसकी प्रेस्टीज, उसका स्टेटस सोसाइटी में बहुत बढ़ गया, एक तरीके से उसके पास अथॉरिटी आ गई। और इन दी कोर्स ऑफ एक तरीके से कल्चरल इवोल्यूशन में आपको देखने को मिलता है, यही लोग क्या हुए, ग्रेजुअली डिवाइन किंग्स बन गए, है ना। जो रिलीजियस स्पेशलिस्ट था वो एक तरीके से रूलर की जो पोजीशन है अज्यूम कर लिया। इवन आप इंडिया इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करते हो तो वहां पे एक बियर्डेड प्रीस्ट की एक तरीके से आपको वो मिला है, आर्टिफैक्ट वहां पे डिस्कवर किया गया है। उसको कई लोग जो है, कई आर्कियोलॉजिस्ट उसको प्रीस्ट किंग भी कहते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि कोई एलीट है, कोई हाई रैंकिंग इंडिविजुअल था जो एक तरीके से, क्योंकि उसके एक टर्फॉइल वाला उसने वो शॉल टाइप की चीज़ उसने की हुई है, आर्म बैंड्स और कई सारी ऐसी चीज़ें। तो लोग ने कहा कि ये कोई प्रीस्ट वाला इंसान है, कोई हाई स्टेटस वाला इंडिविजुअल है, और एक तरीके से आपको देखने को मिलता है कि ये किंग की पोजीशन रहता था। तो वही है कि डिवाइन बींग्स की तरह ये लोग बन गए, डिवाइन किंग्स की जो पोजीशन थी वो आपको देखने को मिल गई कि आपको देखने को मिल रहा है उस, उस समय में जो रूलर्स होते थे वो ऐसे ही लोग होते थे जो कि रिलीजियस स्पेशलिस्ट माने जाते थे, उनकी अथॉरिटी थी इस वाले डोमेन में। तो यहाँ से आपको देखने को मिलता है कि उनको भगवानों की तरह पूजा जाने लगा, he they were revered as gods. Next चीज जो frazer कहते हैं, इन्होंने सिमिलैरिटी देखी किस चीज के बीच में, मैजिक और साइंस के बीच में। इनको लगा कि भाई मैजिक में भी तुम जो चीजें कर रहे हो, जो प्रोसेस कर रहे हो, वो किसी आउटकम के लिए कर रहे हो, साइंस में भी सेम चीजें हो रही हैं, ठीक है। बस अंतर यह है कि वहां पे लॉजिकल प्रिंसिपल का इस्तेमाल कर रहे हो, टेक्निक्स का इस्तेमाल कर रहे हो, यहाँ पे बिना लॉजिक वाले, बिना तर्क संगत चीजों को एक तरीके से आप वो करके अपनी विश को फुलफिल करना चाहते हो। दोनों जगह पे कोई एंड प्रोडक्ट चाहिए, कंक्लूजन चाहिए, विशेष आपको फुलफिल करनी है अपनी जो भी आपको चाहिए। जैसे आपने एसी बनाई, क्यों? क्योंकि आपको ठंडी एक तरीके से कूल डाउन इन्वायरमेंट चाहिए, गर्मी जो है उसको कम करनी है। तो वहां पे भी हो सकता है मैजिक से भी कोई इंसान वही करना चाह रहा हो, आपने लॉजिक को लगा के साइंस के थ्रू चीज को अचीव किया। जब हम लोग मैजिक को पढ़ रहे होते हैं चैप्टर को in the social anthropology lectures, तो वहां पे पूरी टेबल बना के मैजिक, रिलीजन और साइंस के बीच में, मैजिक, रिलीजन और साइंस के बीच में मिसेस के ऊपर शॉर्ट में आप कह सकते हो कंपैरेटिव एनालिसिस करते हैं, दोनों के बीच में सिमिलैरिटी क्या है, तीनों के बीच में इनफैक्ट सिमिलैरिटी क्या है और तीनों के बीच में डिफरेंसेस क्या है। यहाँ पे हम उतने डीप में नहीं जाएंगे क्योंकि यहाँ पे हम सिर्फ थ्योरी की बात करें कि frazer ने कंट्रीब्यूशन किया था, उनकी थ्योरी क्या थी, उनका इवोल्यूशनरी स्केमा क्या था। तो इन्होंने इसी चीज को दो सिमिलैरिटीज देखी, ये सिमिलैरिटी देखने के बाद इन्होंने एक टर्म दिया, इन्होंने बोला, ये आपके सामने है आ, टर्म, ये आ, मैं यूजुअली बोलता नहीं हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रीन पर लिखा हुआ है बी एस टी आर डी। इन्होंने कहा कि आ, ये ये टर्म बोला कि X Y Z sister of science बोला मैजिक को, और साथ ही साथ उसको सूडो साइंस बोला। सूडो मतलब नकली एक तरीके से, है ना, फॉल्स, फॉल्स साइंस का इन्होंने दर्जा दिया किसको, मैजिक को। तो ये सारी इनकी मैजिक की बातें थी, मैजिक से रिलीजन के स्टेट्स पे यहाँ पे पहुंचा चुके हैं। नेक्स्ट आप देखते हो जो स्टेज आएगा वो इसके बाद आ जाएगा साइंस का स्टेज। तो इंसान और ज़्यादा प्रोग्रेसिव माइंड का होगा और वो ग्रेजुअली साइंस को डेवलप कर लेगा, साइंस को एक्सेप्ट कर लेगा। <clears throat> यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जो हम शुरुआत में स्लाइड के बता रहे थे कि मेलिनोव्स्की इनके जो वर्क है गोल्डन बाउ, उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। 1890 में जो फर्स्ट एडिशन आई उससे मेलिनोव्स्की जो कि फंक्शनल स्कूल में आते हैं, इवोल्यूशनरी स्कूल में नहीं है, वो बहुत ज़्यादा इससे प्रभावित होते हैं और इनको एक तरीके से इस पर रिमार्क देते हैं, बोलते हैं क्या, it is the greatest scientific odyssey of modern humanism. तो एक तरीके से अप्रिसिएशन देते हैं उनके वर्क को, काफ़ी मुरीद होते हैं, काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं उनके वर्क को। तो ये सारी बात हो गई उनके कॉन्ट्रीब्यूशन का, उनकी थ्योरीज की, उन्होंने जो वर्क कहा। अब बात होती है लास्ट में एक तरीके से कंक्लूडिंग रिमार्क के तौर पे कि वर्क में कुछ प्रॉब्लम रही होगी, कुछ तो कमियां रही होंगी, नथिंग इज, शुरुआत के लेक्चर्स हम बोल रहे हैं नथिंग इज हंड्रेड परसेंट परफेक्ट और एक्यूरेट, तो कुछ क्रिटिसिज्म उसका होगा, वो क्या है आपके सामने।
ये तीनों आपस में एक ही नेचर के हैं। पॉइंट्स बढ़ाने के लिए आप अलग अलग भी मोस्टली एस्पिरेंट्स लिखते हैं, लोग भी सजेस्ट करते हैं कि आप अलग अलग लिख लो, लेकिन इसका जो सार है है ना, समरी है, नेचर है, वो एक ही तरह का है। क्या आर्म चेयर एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं बाकी सबकी तरह, जैसे सबके सब थे अभी तक जितने भी अब तक हमने पढ़े हैं, मतलब वो खुद जाके अपना काम नहीं करते थे, एक कुर्सी पे बढ़िया आराम से मोगैम्बो की तरह बैठे, किसी को भेज दिए, मिशनरी वाले को भेज दिए, कोई ट्रैवलर है उसको भेज दिए, अलग अलग आप देख रहे हो, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लो आप बर्नियर की बात करते हो, ट्रेवर्नियर की बात करते हो, अलमसूदी की बात करते हो, पुराने टाइम में जो आप फाइयन की बात करते हो, ठीक है, मैगस्थनीज की बात करते हो, तो ऐसे ट्रैवलर हैं जिनको घूम घूम के अलग अलग जगह एक्सप्लोर करना, उसके ऊपर वर्क करना पसंद है। तो they will what they will do, they will collect the datas on behalf of these armchair, on behalf of these anthropologist. दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि वो सेकेंडरी डाटा पर रिलाई करते, वो भी सेम बात है। सेकेंडरी डाटा क्यों? क्योंकि वो खुद जाके वर्क को नहीं कलेक्ट करते। आप खुद जाके वर्क को नहीं कलेक्ट करते हो तो उसको कहा जाता है कि आप दूसरे के काम को लेके आओ, सेकेंडरी डाटा है वो। थर्ड चीज है कि फील्ड वर्क नहीं किया, वो भी वही बात है कि वो खुद जाके वहां पे फील्ड पे काम नहीं कर रहे हैं, जिन सोसाइटीज को पढ़ रहे हैं उनके बीच में वो काम नहीं कर रहे हैं, तो ये वाली चीज थी। एक और चीज आपको देखने को मिलती है कि ये सारी चीजें जो उन्होंने बताई हैं ये एथनोग्राफिक रियलिटी नहीं थी, ये आपको ग्राउंड लेवल पे जब आप जाते हो तो आपको ये दिखने को नहीं मिलता है, ये सारी चीज एब्स्ट्रैक्ट चल रही थी ये सारी चीजें, क्योंकि रियल सोसाइटी में आपको आते हो, अभी की भी बात कर लो तो आपको मैजिक और रिलीजन का एक साथ, इवन मैजिक, रिलीजन और साइंस साथ में कोएग्जिस्ट कर रहे हैं। अभी भी लोग मैजिक में मानते हैं, कई सारे ट्राइबल ग्रुप्स वो प्रैक्टिस भी करते हैं। हमने नागाज का एग्जाम्पल पढ़ा और भी कई सारे लोग का बात करें, वो इस तरह की चीज़ों को करते हैं। यूथ डॉर्मेट्रीज का जब लेसन ले रहे थे हम हॉगवर्ट्स के साथ आपको रिलेट करके बताए थे। तो कई सारी ट्राइबल ग्रुप्स हैं, कई सारे प्रोग्रेसिव लोग भी हैं जो मैजिक को भी मानते हैं, रिलीजन भी चल रहा है और साइंस भी चल रहा है, तीनों चीज़ हाथों में हाथ चल रही हैं। <clears throat> मेलिनोस्की ने भी ट्रोबियंड आइलैंड पर अपना जो फील्ड वर्क किया था उसमें ये एग्जांपल देते हैं कि ऑल्दो वो लोग कई सारी सेरेमनीज करते हैं ताकि वो एक तरीके से जब फिशिंग करने जा रहे हो तो उनको सक्सेस मिले, लेकिन उसके साथ साथ वो फूड प्रोडक्शन वाली चीज़ों को भी करते हैं, है ना, मेहनत भी कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ मैजिक में मानना है। तो सारी चीज़ें, तीनों चीज़ें एक साथ चल रही है। इन्होंने क्या किया, स्टेजेस में आई है, पहले मैजिक आया, फिर रिलीजन आया, लास्ट में साइंस आया, लेकिन वर्क्स क्या है, जो एविडेंसेस हमारे पास रियलिटी में क्या है कि तीनों चीज़ साथ में एग्जिस्ट कर सकती हैं। तो एक प्रॉब्लम तो इनकी ये हो गई, एक क्रिटिसिज्म ये हुआ। लास्ट है कि ये खुद कुछ बातें क्लियरली नहीं बोलते थे और पोस्टुलेट जो देते थे अलग अलग इन्होंने बात कही है वो एक तरीके से आ, आ, उसके ऊपर इन्होंने विस्तार में कुछ नहीं कहा हुआ है। तो ये सारे इनके मेजर एक तरीके से आप फ्लॉस की तरह गिन सकते हो जो इनके वर्क में कमियां थी। So this was all about today's lecture. We were talking about Frazer's evolutionary contribution, उनका स्कीम जो था एक तरीके से सोसाइटी और कल्चर का एवोल्यूशन का। In the next lecture we'll back with some more interesting anthropologist, उनके कोई और कंट्रीब्यूशन, अलग अलग स्कूल्स को हम देखना है इस जर्नी में जो एंथ्रोपोलॉजिकल के थॉट है। टिल देन आप uh, ये जो ग्रुप्स हैं आपको बैकग्राउंड में क्यूआर दिए हुए हैं, आप इसके थ्रू ज्वाइन कर सकते हो for queries, for study material, PPTs and other things. Okay, so this was all about today's lecture. We'll be meeting in the next lecture with some more interesting facts and topics. Till then, thank you, have a nice day, and I'm signing off.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।